नामांकन करने वाले हैं, चिराग के नामांकन में शामिल होने के लिए बीजेपी, प्रदेश अध्यक्ष और डिप्टी सीम समराड चौधरी सहित, बेयार के एंडिये के तमाम बड़े नेता हाजेपुर पहुंच चुके हैं, वहीं चिराग पासवान ने नामांकन में शामि होने के लिए अपने चाचा पशुपते कुमार पारस को भी निमंत्रण भेजा है, चिराग पासवान का मुकाबला आर्चेडी के उमिद्वार शिवचंदर राम से है, आपको बताते चलिंग के हाजेपुर को दिवंगत रामविलास पासवान की कर्म भूमी कहा जाता है, इस सीट से उनके पिता रामविलास पासवान चुनाओ लड़ा करते थी और ये पहली बार है, जब चिराग पासवान हाजेपुर सूट से लोगसभाद चुनाओ के इस मैदान में उत्रे हैं। इन लोगसभाद सीटों पर ये मत्दान होने हैं, उनमें अरड़िया, सुपॉल, मधेपुरा, खगड़िया और जंजारपुर, ये वो पांच लोगसभाद सीटे हैं, जहाँ पर तीसरे चरण में वोटिंग होगी और इन सभी लोगसभाद सीटों पर बेहतर मत्दान हो, बिहार में पांच लोगसभाद छेतर में चुनाओ होने हैं, जिसमें अरड़िया, सुपॉल, मधेपुरा जिए इन जगों पर चुनाओ होने हैं, जहने जहाँ होने हैं, और इसको लिकरके निर्वाचन आयोग ने पुरी तोर पर तैयारी कर रखी है, और बताते चले कि न निर्वाइशन आयो जहें वो लागतार इन तमाम जो लोग arts रहें जिनजलो में वहाँ पे जिनादकारियों के साथ जूद्वीडीयों कांआर耍ार इपस्टेशन की है। उसके साथ जी तकर जो दिय को जो है मद्दान होने हैं तो साथ मई को अपना साड़ा काम छोड़ करके आप सबसे पहले जो है वो काम करना है आपको तो वो है वोट पॉल करने का यानि कि अपने मत का इस्तमाल करने का लोगतंतर में जो आपको अधिकार दिया है उसका इस्तमाला को करना है और इसके आपके छेतर में चुनाओं होने हैं उस दिन निशित और पे आप मद्नान के इंद पर जाकर करकर वोट पोल करें और अपना बेटर नेता जो है उसे चुने अपना बेटर सांसर चुने अमित मार्ट न्यू यटिंग पट्ना तो देखे बेहार में साथ मई को तीसरे चुरन की वोटिंग होनी और इससे लेकर प्रचार जो है बेहार के रण में आज जो बीजेपी के कई स्टार प्रचार को का जमावड़ा आपको देखने को मिलेगा जन में पाठी के राष्टी अध्यक्ष जेपी नड़ा मुझजफरपूर और अररया में चुनावी जन सभा को सम्बोधित करते हुए नजर आएंगे वही मुलसफरपूर में बीजेपी उमिद्वार डॉक्टर राज भूशन निशाद के लिए जेपी नड़ा चुनाव परचार करते दिखेंगे जबकि अररया में बीजेपी उमिद्वार प्रदीप सिंग के लिए पलासी के धर्म गंच में चुनावी सभा को सम्बोधित करेंगे रक्षामंत्री राजनाथ सिंग भी आज बेयार के दोरे पर रहेंगे और सारण में विराजी प्रताप रूडी के नामांकन में शामिल होने वाले हैं नामांकन के बाद राजिंद्र स्टेटियम में एक जन सभा को सम्बोधित करेंगे राजनाथ सिंग और इसके बाद राजनाथ सिंग सुपॉल में भी जेटियू मिद्वार दिलिश्वर कामायत के लिए चुना प्रचार करते हुए दिखेंगे मुख्यमिंद्री नितिश कुमार की अगर बात करें तो वे आज तीन जगों पर चुनावी सभा को सम्बोधित करने वाले हैं जिन में सुपॉल मधेपूरा और बेगुसराय शामिल है 36 वी आदो का भी आज तुफानी प्रचार जारी है वे आज खगड़िया, मधेपूरा, सुपॉल, अररया और जंजारपूर में 6 चुनावी सभा को सम्बोधित करने वाले हैं प्रचार करते हुए दिखेंगे अपने-अपने कैंडिडेट के लिए और उसके लिए जंता से वोट की अपील की जाएगी यह तस्वीर जो आप देख रहे हैं यह इन तमाम चैरों को आप चुनावी मैदान में देख रहे होंगे